नमस्गार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते ब्रिशिक राशी बालों दोस्वों भगवान भुलिनात का फैशला आचुका है आने वाले शत्रा दिनों के अंदर आप शबी का जीवन बदल जाएगा जिया दोस्वों आप भी कहेंगे कि हे महादेव आपने इतनी बड़ी खुशकवरिया हमको दे दी जी दोसों द्रशल दोस्वों आपकी जानकारी के लिए बता दी कि शबकुछ गरहों का खेल है शबकुछ कर्मों का खेल है दोस्वों जैसा जिसने कर्म किया है भगवान उसको इसा परिणाम देते हैं जी दोस्वों और आपके अच्छे कर्म और आपके अच्छे पुर्शात की वज़ाशी आपने अपने जुनकाल में बहुत ही शुपलताओं को पराप्त किये हैं बहुत ही आपने मेहनत करके ऐसा चीज हासल किया है जो किसी और व्यक्ति करने ही शक्ता लेकिन फिर भी कुछ समय से आप से जुनकाल में यह समय श्यातिक दंग्या चाहरी है जिन से आप बहुत ही प्रिशान हो चुके थे लेकिन दोस्तों वह कहते हैं कि अच्छे कर्म करो और फल की चिंता ना करो दोस्तों फल तो श्वेंग बगवान भुलिनात देते हैं जो आने वाले 17 दिनों के अंदर बगवान भुलिनात श्रिबाष चीख जिवन बदलेगा कि यहश्मी श्वेंग भुलिनात आपके करमों का हिशाब करने वाले वाले 17 दिनों के अंदर आपुछकुशकबरिया भगवान भुलिनात आपको देने वाले हैं दोस्तों सुनकर आपके अको फोड़ जाएंगे आगे इस वीडियो मे किंके चत्रूं में कौन चत्रंप में आफकी बड़ा लापकी पराप्त होगी क्रहों की जुनकाल में पर टेक चत्र में कौन कोन चत्री बड़ी बदलाव करेंगे बात करेंगे कि आने वाले 2017 दिनों के अंदर आपको होट in shine उधनिया रखनी कि इनने बिल्कुल ही मिश करने की भूल ना करें और एक श्वक्ष इंसान की तरह वीडियो को अंतर देखिएगा दोस्तों आपका जीवन बदल जाएगा इस बात की गिरेंटी है कि दोस्तों श्वेंग भगवान भुरनात कहते हैं कि तू मुझ पर यकीन कर अपने रास्ते पर चलता जा तेरे शाद कोई है या नहीं है इस बात की फिकर मत कर क्योंकि इस बात की फिकर मैं करूंगा क्योंकि तुम्हारा कर्म जेसा होगा तुम्हारा शाद भीवेशा होगा जी दोस्तों इतियास गवा है कि भूलिनात अपने भक्तों को कभी भी निराश नहीं करते जो भी उनके दर पर जाते हैं उनका मनुकामनाई श्वेंग भगवान भुलनात पूरी करते हैं लेकिन दोस्तों आने वाले शत्रा दिनों के अंदर आपके उनकाल में इतनी बड़ी खुशकवरी मिलेंगी कि आपने कभी श्रपने में भी नहीं शोचे होंगे जिया दोस्तों दोस्तों बात करते हैं शुरुआत करते हैं भगवान श्रीकिष्ण के एक बहुत एच्छे ग्यानशे दोस्तों भगवान श्रीकिष्ण कहते हैं कि कुछ लोग को छोड़ना इसलिए जरू हो जाता है अगर हम उने ना छोड़े तो वो हमें कहीं का नहीं अगर आपको शपलता भी मिली है तो उन शपलताओं पर कभी भी घमंद मत करना तो कि घमंद भगवान का आहार होता है ज्वाप शुब पिता दें कि अपने रूप और रुपए का खाश कर दोस्तों अपने रूप और रूपए का क्योंकि मोर को उनके पंखों का बोज ही उचा उड़ने नहीं देता तो दोस्तों अगर यह बाते हैं आपको सची लगी हो सटिक लगी हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रू करें और उनके लिए कमेंड बॉक्स में जैश्रिकिष्णा राधी रादे तो आई दोस्तों सगी शाद बात करते हैं आने वाले शत्रा दिनों के अंदर भॉलनात के शिरवाश्य आपके नशिव में क्या क्या लिखा है दोस्तों यश्मे राज़के कार किसी की मदद से पूरा होने की आशार है इसलिए दोस्तों काफी हद तक यश्मे शफल रहेगा किसी विसेश्व व्यक्ति से मुलाकात हो शकती है ये मुलाकात आपके लिए लाबदा करेगा इसको प्रांदोस्तों यश्मे अगर आपकी शावधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्मे कभी-कभी आप समाजिक तोर पर अपने उ होंगी दोस्तों यश्मे सभी चीज़ों को लेकर आप शावधन रहें इसको प्रांदोस्तों यश्मे आपके लिए समयोंगे आपको बता दे कि धेरे धेरे प्रस्तिती पर पूरी तरशे आप नेंतरन कर पा रहे हैं जियोन में इस्तिरता बनाये रखने के लिए आपको को कि परिवार में शुक्ष समर्दी तथा उचित वहस्ता शमर्दी योजना को बनाने के लिए जो दिन होंगे बहुत ही उत्तम दिन होगा इस वहर के अशिरवाद से आप उचित उपलब्दियों को आप भी आसिल करेंगे भानुता हुरूप से आप इनमें सक्षम और समर्थ रहेंगे आपको बदा दें कि पर्तियों के परिशा की त्यारी करने विद्यार्थियों के लिए बहुत यानुकुल समय होगा आप यह में अपने पढ़ाई पर ध्यान को रखें आगे सलकर आपका शवल्दा इंतजान कर रहा है इसके साथ तो आपको बदा दें कि और वशुलों से किसी भी प्रकार का समझता ना करें यह आपके लिए वहतर शावित होंगे इसको प्रांद लुक से रह्काया नहीं. दोस्तों आपको बदा दे यश्व में आपके खुद के प्रती रखी आपक्षाओं को पूरा करपना आपके लिए यश्व में संभभ होगा फिर भी जरत से अधिक खुद पर दवाव बना बनाएं कौन सी बातें आपके लिए अत्यानते महत्पुन हैं और कौन सी नहीं इस दोस्तों आपको बदा दें कि किसी खाश व्यक्ति से मेल जोल आपका बढ़ेगा तो था जीवन में ठराव भी आएगा दोस्तों परिवार के शाद धार्मिक यात्रा के प्रोग्रेम भी यश्व में बन सकते हैं आप जिस अटके हुए कार के लिए प्रिशान हो रही थे द तरह की शंकाएं आएंगी तमाम समस्याओं से उभरने के लिए आपको बहुत अधिक मेहनत करने की जत्व होंगी गलत लोग आपके लिए परिशानी पुत्पन कर सकते हैं तो दोस्तों इन लोगों से दूरी बना कर रखें जो लग रहा है कि आपके लिए नुक्शान दाय है और किस बात पर नहीं यह आपको यश्मित दाय करना होगा इसलिए सही लोगों की शंगत में रहने की आप कोशिश करें यह आपके भविश के लिए बहतर शांत होगे इसको प्रांदो सो यह श्मित आपको बता दें आपका श्मित बहुत यह नुकुल समय होगा शांती पुन तरीके से काम शंपन होते जाएंगे शंतान पक्ष की तरब से चल रही किसे चिंता से आपको निजात मिलेगी जिन लोगों से आपका वास्ता पड़ेगा वे सब लोग आपके योगता के कायल हो जाएंगे यह श्मित आप रशनात्मक और उत्सा से भर पूर रहेंग जो है गलत संगतों से आप दूरी बना कर रखें यह आपके लिए सबसे ज़्यादा आवश्यक समय होगा इसलिए दोस्तों यश्मि में लपरवाई ना बढ़ते हुए इन बातों पर ध्यान दें इसके साथ दोस्तों से यश्मिय आपके लिए सुनोंगे आपको बता दें क कि काम से समय दिए बातों पर अधिक ध्यान देने की भी आऊशकता होगी जो लोग आपके नीचे काम करते हैं यह से लोगों तवरा किसी बात में आपको फंसाया भी जा सकता है प्रवार के लोगों तवरा मांस्विक शमाधान भी प्राप्त होगा इसको प्रांतों से यश प्रवार से भी शयोग मिलने अथ्वा आपका अत्मिश्वास बढ़ाने का अवस्वर प्राप्त होगा दोस्तों पारिवरिक बदलाव की शमाधाय प्रबल होंगी नोकरी में पदनती अथ्वा वेतन ब्रिद्धी की शंभावना यश्मे बन रही है इसके साथ ही दोस्तों यश्मे आपके केरियर के लिजर समयोंगे आपके ओयशाय के लिजर समयोंगे दोस्तों आपको बदा दें कि यश्मे ओयशाय में कड़ी परतिस बरदा रहेंगी प्रन्तु आप अपने मेहनत वारा भी हासिल करने में यश्मे सक्षम रहेंगे सिर्फ अपने अंदर ही किसी परकार की भ्रम ना उपर बेशने दें ये आपके लिए बहतर होंगे टैक्स से जुड़े मामले आपको परिशान कर सकते हैं यश में शेयर मार्केट शट्टा आती जिसे कारियों में रूची लेना आपके लिए नुक्षान दैक रहेगा तो दोस्तों इन सभी चीजों से आपके लिए लाब देगा तरकी में आ रही बाधाएं दुर होंगी तता आपकी पर्द परतिष्टा में भी यश में बढ़त्री होने वाली है दोस्तों ओफिश में किसी जहयों के शाथ काम लेकर मत्वेत हो सकता है तो दोस्तों इसमी इंसे सादों नहें इनसे जो है जग अमल करने का उचिद समय होगा दोस्तों वही नोकरी के काम में अत्रिकत दवा भी आपके उपर बना रहेगा इसके साद olması यश में आपकी लव लाइप के बात करें अर्थाद आपके परीविरीक जिवन की तो दोस्तों यश में परिवार में फ्रेम तदा शमर्पन की भाव परदान बने रहेगा इसको प्रादो से यह में आपके लग लाइप के लिए समयोंगे आपके पार्विनिक जीवन के लिए समयोंगी दोस्तों आपको बता दे कि पर्वार के प्रति आपका श्रयोग घर के माहौल को खुश्चुमा बना कर रखेगा मैमान नवाजयों में सु आपके लिए बहतर होगा